भाई देखिए, अगर आप भी वकील बनना चाहते हैं तो इस वीडियो को कंप्लीट जरूर देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हम आपको ये बताएंगे कि आप वकील कैसे बन सकते हैं, इसके लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए और वकील बनने के बाद से इसकी जो सैलरी है वो कितनी होती है, वकील बनने के फ़ायदे कौन-कौन से होते हैं, यानी कि पूरी जानकारी ए टू जेड इस वीडियो के माध्यम से बहुत ही अच्छे तरीके से देने वाले हैं। तो वीडियो को आप कंप्लीट जरूर देखिएगा और आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट किए हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिए, ताकि कोई भी इन्फॉर्मेशन हो वो आपको सबसे पहले पहुंच सके। चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। अब आपके मन में एक सवाल जरूर निकल कर आता होगा, वकील कौन बन सकता है। भाई देखिए, एडवोकेट यानी कि वकील अगर आप बनना चाहते हैं तो आप 12th के बाद बहुत ही आसानी से वकील का कोर्स कर सकते हैं, जिसे हम लोग LLB भी कहते हैं। यानी कि LLB का कोर्स कंप्लीट करने के बाद से आप वकील बन सकते हैं 12th कंप्लीट करने के बाद। भाई देखिए, वकील का काम क्या होता है, जैसे कि आपने देखा होगा कि विभिन्न प्रकार के डॉक्टर होते हैं, उनकी काम अलग-अलग होती है। वैसे भी वकालत यानी कि जो वकील होते हैं उनकी भी वर्क अलग-अलग होती है। जैसे कि अगर आप इस फील्ड में जाना चाहते हैं तो आप आसानी से सिविल लॉ बन सकते हैं, क्रिमिनल लॉ बन सकते हैं, उसके बाद से इनकम टैक्स लॉ बन सकते हैं, फैमिली लॉ बन सकते हैं और उसके बाद से कॉमन लॉ और उसके बाद से एडमिनिस्ट्रेटिव लॉ भी आप बन सकते हैं। चलिए अब हम इसके क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं, यानी कि LLB का कोर्स यानी कि लॉ का कोर्स करने के लिए आपके पास क्या योग्यता होनी चाहिए। भाई देखिए, अगर आप लॉ का कोर्स करना चाहते हैं, LAW यानी कि एडवोकेट अगर आप बनना चाहते हैं तो आप 12th पास करके भी बन सकते हैं या फिर आप ग्रेजुएशन करने के बाद भी बन सकते हैं। ठीक है, आपको सबसे पहले कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट यानी कि CLAT का एग्जामिनेशन जो है वो क्वालिफाई करना पड़ता है, यानी कि एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है। ठीक है, अगर आप 12th के बाद से लॉ का कोर्स करते हैं तो आपका ये जो कोर्स है वो 5 साल का होता है, यानी कि 5 ईयर का होता है। वहीं अगर आप ग्रेजुएशन के बाद से लॉ का कोर्स करते हैं तो यह कोर्स जो है वो 3 साल का होता है, यानी कि 3 ईयर का होता है ग्रेजुएशन करने के बाद। और कम से कम आपका 12th या फिर ग्रेजुएशन में 50% मार्क्स होने चाहिए, तभी आप जो लॉ का कोर्स यानी कि वकील यानी कि वकालत का जो कोर्स है वो आप कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब आपके मन में एक डाउट जरूर निकल कर आता होगा कि 12th में कौन सा स्ट्रीम रहना चाहिए, यानी कि साइंस स्टूडेंट LLB का कोर्स कर सकते हैं या फिर नहीं, आर्ट स्टूडेंट कर सकते हैं या फिर नहीं। भाई देखिए, ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आप 12th में किसी भी स्ट्रीम से या फिर ग्रेजुएशन में किसी भी स्ट्रीम से पढ़ाई की हो, जैसे आर्ट हो गया, कॉमर्स हो गया, साइंस हो गया, उस पर डिपेंड नहीं करता है। बस आपका 12th और ग्रेजुएशन कंप्लीट होना चाहिए। अगर आप 12th के बाद से LLB यानी कि लॉ का कोर्स करना चाहते हैं तो ये कोर्स आपका 5 साल का हो जाएगा और वहीं आप ग्रेजुएशन के बाद से करना चाहते हैं तो ये कोर्स आपका जो है वो 3 ईयर का हो जाएगा। और इसमें प्रमुख कोर्स की हम लोग बात करें तो भाई देखिए, इसमें आपका बी कॉम LLB हो जाता है, B A L L B, B tech L L B हो जाता है। देश में बहुत सी ऐसी यूनिवर्सिटी है जो कि लॉ की पढ़ाई करवाती है और तो और भारत के हर डिस्ट्रिक्ट में आपको लॉ के कॉलेज मौजूद हो जाएंगे। ठीक है, आपको कहीं भी बाहर जाने की जरूरत नहीं होती, यानी कि आप अपने डिस्ट्रिक्ट से लॉ का कोर्स करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। अब चलिए हम आपको बता देते हैं कि CLAT टी आखिरकार क्या होता है भाई? देखिए सी एल ए टी यानी कि कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट। अगर आप टॉप कॉलेज में अपनी पढ़ाई करना चाहते हैं यानी कि LLB का कोर्स करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले सी एल ए टी का एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ेगा। अगर आप इस एंट्रेंस एग्जाम को क्वालिफाई कर लेते हैं तो आपको टॉप 19 यूनिवर्सिटी में एडमिशन हो जाता है और आप वहां से जो lawyer की यानी कि LLB की जो पढ़ाई है वो वहां से आप कंप्लीट कर लेते हैं। हम आपको बता देते हैं कि सी एल टी के लिए क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए यानी कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या होनी चाहिए। भाई देखिए आपका सबसे पहले 12th है वो कंप्लीट होना चाहिए, चाहे किसी भी स्ट्रीम से, चाहे आपका साइंस हो, कॉमर्स हो या फिर आर्ट हो, किसी भी स्ट्रीम से 12th कंप्लीट होना चाहिए। अगर आप वहीं जनरल या फिर ओबीसी कैटेगरी से आते हैं तो आपका कम से कम 12th में 45% मार्क्स होने चाहिए। अगर आप वहीं आप एससी या फिर एसटी कैंडिडेट हैं तो आपका कम से कम 40% मार्क्स होने चाहिए 12th में। तो आप सी एल टी का एंट्रेंस एग्जाम देकर LLB का कोर्स कर सकते हैं बहुत ही आसानी से। देखिए बात आती है कि आखिरकार वकील कितने प्रकार के होते हैं, यानी कि जो एडवोकेट होते हैं वह कितने प्रकार के होते हैं। सबसे पहले गवर्नमेंट एडवोकेट यानी कि सरकारी वकील, उसके बाद से प्राइवेट वकील, जूनियर वकील, सीनियर वकील, वरिष्ठ वकील, फैमिली वकील, lawyer जिला एवं हाईकोर्ट का वकील, उसके बाद से सुप्रीम कोर्ट का वकील, यानी कि ये जो वकील होते हैं उनके टाइप्स हो गए। देखिए अब बात आती है कि आखिरकार एक वकील की सैलरी कितनी होती है। ठीक है, यहाँ पे कोई कंफर्म नहीं रहता है कि वकील की सैलरी कितनी होगी, लेकिन एक अनुमान के हिसाब से जो वकील होते हैं उनकी सैलरी पचास हज़ार रुपये पर मंथ होती है। भाई देखिए हम आपको बता देते हैं कि आखिरकार अगर आप वकील बन जाते हैं तो इसका फ़ायदा यानी कि बेनिफिट कौन कौन से। तो भाई देखिए सबसे पहले अगर आप वकील बन जाते हैं तो आपके फ़ायदे बहुत ही ज़्यादा होते हैं। सबसे पहले जो आपका मान सम्मान है वो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और वकील बनने के बाद से आप अपने क्लाइंट के साथ कोर्ट रूम में उसका पक्ष भी रख सकते हैं और कानूनी तौर पे आप उसके पक्ष में लड़ भी सकते हैं। वहीं आप अगर आम समाज में अधिकारों व नियमों की जानकारी होने से अपनों व दूसरे के साथ गलत होने पर आवाज़ भी उठा पाते हैं, यानी कि आप अपने अधिकारों की रक्षा भी कर सकते हैं, जिससे जो आपका मान सम्मान है वो बढ़ भी जाता है। चलिए हम आपको बता दें शॉर्टकट में कि आप एक वकील कैसे बन सकते हैं। तो भाई देखिए सबसे पहले आपका 12th कंप्लीट होना चाहिए। ठीक है, अगर आप 12th के बाद से वकील यानी कि LLB का कोर्स करना चाहते हैं तो आपका 5 साल का हो जाएगा। अगर आप वहीं आप ग्रेजुएशन के बाद से करना चाहते हैं वकील का कोर्स यानी कि LLB का कोर्स, लॉ का कोर्स, तो ये कोर्स आपका 3 यानी कि 3 साल का हो जाएगा। और आप वहाँ पे गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी में अपना एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको सी एल ई टी का एंट्रेंस एग्जाम देना पड़ता है। ठीक है, तो इस तरीके से आप एक वकील बन जाते हैं। I hope कि आपको वीडियो पसंद आ गया होगा। वीडियो पसंद आता है तो एक लाइक कर कर ज़रूर जाइएगा। तब तक के लिए thank you, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।